दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपके गूगल अकाउंट का आपको पासवर्ड नहीं पता है, आपके जीमेल आईडी का आपको पासवर्ड नहीं पता है, तो आपने जीमेल आईडी का पासवर्ड कैसे पता कर सकते हैं, कैसे आप अपने जीमेल आईडी का एक नया पासवर्ड बनाएंगे, तो आप इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देख लीजिए। इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आखिरकार जीमेल आईडी का हम एक नया पासवर्ड कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या है, अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर अपना यहाँ पर जीमेल आपको ओपन कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर अपना जीमेल ओपन करेंगे, सबसे पहले आपको अपना जीमेल यहाँ पर लॉगिन कर लेना है जिसका आप पासवर्ड पता करना चाहते हैं। जैसे कि अगर आपके पास एक या दो जीमेल आईडी हैं तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना जीमेल आईडी सिलेक्ट करना है जिसका आप पासवर्ड पता करना चाहते हैं। तो हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जीमेल आईडी ओपन हो चुका है। अब आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा आपका जीमेल, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पर आ जाएगा आपका मैनेज योर गूगल अकाउंट, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है। जैसे आप थोड़ा सा वेट करेंगे, यहाँ पर आपके सामने इस तरह का आपका गूगल अकाउंट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा पर्सनल इन्फॉर्मेशन, यहाँ पर आपको मिल जाएगा डाटा एंड प्राइवेसी, और उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा सिक्योरिटी। आपको करना क्या है, आपको सिक्योरिटी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप सिक्योरिटी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है। जैसे आप यहाँ पर नीचे आ जाएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एक पासवर्ड का ऑप्शन। जैसे हम नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आपको पासवर्ड मैनेजर। आप जैसे ही नीचे आ जाएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे हम आपको दिखाते हैं, नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा पासवर्ड मैनेजर। तो अगर आपने अपने गूगल अकाउंट का पासवर्ड आपने सेव किया है गूगल पर, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, आपका पासवर्ड देखने को मिल जाएगा, तो आपका पासवर्ड पता चल जाएगा। अगर आपने सेव नहीं किया है गूगल अकाउंट पर, तब आप चेंज कैसे करेंगे, आपको यहाँ पर आना है, अपने डाटा एंड प्राइवेसी के बगल में आपको मिल जाएगा पर्सनल इन्फो, आपको पर्सनल इन्फो पे आ जाना है। जैसे आप पर्सनल इन्फो पे आ जाएंगे, आपको नीचे आ जाना है। जैसे आप नीचे आ जाएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आपका ईमेल आईडी और आपका मोबाइल नंबर। उसके बाद यहाँ पर जब नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा पासवर्ड, और अब आपको करना क्या है, पासवर्ड के इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप पासवर्ड पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अब आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर अगर आपको पासवर्ड पता है तो आप इस पे अपना पासवर्ड डाल के एक नया पासवर्ड बना सकते हैं। आपको पासवर्ड नहीं पता है तो आपको फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे, अब थोड़ा सा आपको इंतजार कर देना है। जैसे आप थोड़ा सा इंतजार करेंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आपको इंटर लास्ट पासवर्ड, यानी कि अगर आपको कुछ भी पासवर्ड याद है कि हमारा लास्ट में क्या पासवर्ड था तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो अब आपको यहाँ पर मिल जाएगा ट्राई अनदर वे, आपको ट्राई अनदर वे पे क्लिक करना है।
जैसे आप ट्राई अनदर वे पर क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह का यहाँ पर पेज आ जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर आप अपना आसानी से पासवर्ड एक नया क्रिएट कर सकते हैं, यहाँ से आप कंफर्म कर सकते हैं। या आप ट्राई अनदर वे पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। जो मोबाइल नंबर आपके इस email id में लगा हुआ होगा वो ओटीपी डालने के बाद आपके सामने डायरेक्ट यह पेज आ जाएगा। अब हम यहाँ पर एक नया पासवर्ड बना लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर पासवर्ड अपना डाल के यहाँ पर हम कंफर्म करेंगे। आपका पासवर्ड स्ट्रांग होना चाहिए, यानी कि आपके पासवर्ड में कम से कम आठ कैरेक्टर अक्षर होने चाहिए, यानी कि आपका पासवर्ड आठ अंकों से ज्यादा का होना चाहिए, जिसमें आपके स्मॉल लेटर अक्षर और कैपिटल लेटर अक्षर होने चाहिए, गणित के अंक भी होने चाहिए और यहाँ पर आपके सैबोल अंक भी होने चाहिए, जैसे कि at the rate, question mark, dot, double dot, कोई भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर अपना पासवर्ड बना लेते हैं। जैसे आप यहाँ पर अपना पासवर्ड बना लेते हैं, बनाने के बाद वही पासवर्ड आपको यहाँ पर कंफर्म कर देना है। उसके बाद अगर आप अपना पासवर्ड देखना चाहते हैं तो आप शो पासवर्ड पर क्लिक करेंगे, आपका पासवर्ड शो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा सेव पासवर्ड। अब आपको सेव पासवर्ड पर क्लिक करना है। जैसे आप सेव पासवर्ड पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा आप वेट करेंगे, आपका पासवर्ड यहाँ पर पूरी तरीके से सेव हो चुका है। यहाँ पर मिल जाएगा सक्सेस, यानी कि आपका पासवर्ड पूरी तरीके से सेव हो चुका है। अब यहाँ पर मिल जाएगा कंटिन्यू, आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आ जाएगा new password डालने का ऑप्शन। तो वही पासवर्ड आप फिर से यहाँ पर कंफर्म कर देंगे जो आपने वहां पर बनाया हुआ है, या आप यहाँ से बैक आ सकते हैं। आपका पासवर्ड पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। अब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा नीचे, नीचे आने के बाद यहाँ पर आ जाएगा आपका पासवर्ड, यानी कि आप अपना पासवर्ड लास्ट कब चेंज किए थे यहाँ पर देखने को मिल चुका है। अब यहाँ से आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको मिल जाएगा सिंग इन करने का ऑप्शन, आपको सिंग इन पर क्लिक करना है। जैसे आप सिंग इन पर क्लिक कर देंगे, आपके सामने इस तरह का पेज आएगा, यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट कर देंगे, अब जो आपने पासवर्ड अभी आपने बनाया हुआ है, अब यहाँ पर आपको वही पासवर्ड डाल के नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा नेक्स्ट, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, आपका email id पूरी तरीके से कंफर्म हो जाएगा। तो हम यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल देते हैं। जैसे आप अपना पासवर्ड डाल देंगे, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा इंतजार करना है, आपका यहाँ पर email id वेरीफाई हो गया है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका पासवर्ड चेंज हो चुका है और आपका email id का पासवर्ड आपको पता चल चुका है। तो ये है आसान तरीका जहां से आप अपने गूगल अकाउंट, ईमेल अकाउंट या gmail id का पासवर्ड पता कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।